बताते हैं कि हरनंदी तब ही वहाँ से उठकर के जाती है अपने पिताजी के पास वह वहीं रुके हुए थे और वाजाकर के बोलती है कि मेरी एक बुड़ी फुफस जो मुझे ताने मार रही है कि तेरे भाई ने सब को फर्शन कर दिया लेकिन मेरी पोती की तूंदली नहीं आई गाए मेरा तू जीना हराम हो जाएगा कि ताजी एक बार कर किरसंदी को फिर बलाओ अब नर्शी बोले बैटी अब मैं क्या कर सकता हूं क्या बगवान मेरे नोकर है जो मेरे करने से आजाएंगे फर्शन करती है तो नर्शी कहता है चल मैं चलता हूँ तरी फुफस के पास वहाँ जाकर के नर्शी फर्नांदी की फूफस को कहते हैं कि तुम ऐसा करो ये मेरी खर्तार गिर्वी रख लो जब तक तेरी पोती के लिए दुन्दरी नहीं आती मेरी खर्तार तेरे पास गिर्वी रही रहेंगी खर्ताल रकर के अब नर्शिमा से आ जाते हैं और राष्टे में बैठे क्या विजार करने लगे ओ कैसे गोणे गाऊं हो मैं नंद के लाल तेरे ओ नंद के लाल तेरे ओ कैसे गोणे गाऊं हो मैं नंद के लाल तेरे हर नंद के फूपस आई गैला अपनी पोती लाई हर नंद के पूपस आई गैला अपनी पोती लाई ओ कैसे गोणे गाऊं हो मैं नंद के लाल तेरे हर नंदि कमारे ताने लगि पुटि आ देने यो लाने हर नंदि कमारे ताने लगि पुटि आ देने यो लाने ओ कैसे बत लाओं मैं नंद के लाल तेरे ओ कैसे गोने गाओं मैं नंद के लाल तेरे हर नंदि समझानी ओगि उसकी सुंधड़ी लानी ओगि हर नंदि समझानी ओगि मैं नू तो खठाओं मैं नंद के लाल तेरे हो नू तो खठाओं मैं नंद के लाल तेरे हो कैसे गोने गाओं मैं नंद के लाल तेरे हो कैसे गोने गाओं मैं नंद के लाल तेरे कहता है एक क्रिशन बगवान मेरे खर्टाड और मंजीरे भी गिर भी रख दिये अब मैं क्या बजाओंगा कैसे तुम्हारे गुन गाओंगा मेरे खर्टाड और मंजीरे जलवादे मेरे बगवान क्यों मेरे को प्रेशान कर लेगे कैसे विसना-शीवा की अपने प्रमादमा को याद कर रहे हैं ओ गेर भी पड़ खड ताल मंजीरे आ जहर नंदी के बीरे गेर भी पड़ खड़ ताल मंजीरे आ जहर नंदी के बीरे मैं इपके बजाओं ओ, नंद के लाल तेरे Oh कैसे गोने गाओं, ओ, नंद के लाल तेरे होगी आजे हड ताल भक्त की होगी आजे हड ताल भक्त की ओ करशन साओ मैं नंद के लाल तेरे कैसे गोने गाओ कैसे गोने गाओ मैं नंद के लाल तेरे कैसे गोने गाओ मैं नंद के लाल तेरे